ओके स्टूडेंट, तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने RRB group d में जो साइंस का 2022 का पेपर था उसको डिस्कशन कर रहे थे, ठीक है। तो आप यहाँ पे आ, देखेंगे कि इस डेट में आपका जो सेकंड शिफ्ट का जो क्वेश्चन है इसको आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। फर्स्ट शिफ्ट का जो क्वेश्चन हमारा जो है वहाँ पे कंप्लीट देख चुके हैं, ये हमारा सेकंड शिफ्ट का है और ये हमारा सेट टू होगा, ठीक है। सेट फर्स्ट हम देख चुके हैं, यहाँ पे सेट टू होगा। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्वेश्चन किस तरह से यहाँ पे पूछा गया है साइंस का। देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, ये है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है, ठीक है। रेडॉक्स अभिक्रिया का, रेडॉक्स अभिक्रिया में क्या होता है कि इसमें ऑक्सीडेशन, ठीक है, ऑक्सीडेशन और यहाँ पे अपचयन, ऑक्सीडेशन इसको बोलते हैं ऑक्सीकरण, ठीक है, ऑक्सीकरण, ठीक है, और एक होता है अपचयन, इसको रिडक्शन बोलते हैं, ठीक है, रिडक्शन इसको बोलते हैं अपचयन, ठीक है। इसमें क्या होता है, इस दोनों में ऑक्सीडेशन और अपचयन होता है। जैसे इसमें आपको जो है आयन का जो नंबर होगा वो बढ़ता है, ठीक है, ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा बढ़ेगा, इसमें क्या होगा आपका ऑक्सीडेशन नंबर घटता है, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पे कि इसमें जो है आपकी रेडॉक्स अभिक्रिया का जो है उदाहरण नहीं है, इसमें से तीन होगा जो आपको रेडॉक्स अभिक्रिया होगा, बाकी एक क्या होगा कोई दूसरा होगा, ठीक है। तो इसके बारे में देखिए, जिस पहले ही आप देखेंगे यहाँ पे जेड एन ओ है, कार्बन से रिएक्शन किया तो जिंक और कार्बन मोनोऑक्साइड बना है। तो यहाँ पे आप ऑक्सीडेशन नंबर निकाल के चेक कर लेंगे कि यहाँ पे कौन ऑक्सीडेशन है कौन रिडक्शन है। तो देखेंगे यहाँ पे पहले जिंक का निकालेंगे, क्यों देखिए इधर के तरफ जो आपको प्रोडक्ट है इधर जिंक है, जिंक का जब निकालेंगे तो एक्स मान के तो ऑक्सीजन कितना होता है, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस दो होता है, तो एक्स माइनस दो बराबर जीरो करेंगे तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। कार्बन है तो इसका तो जीरो ही होगा, इसका देखिए जिंक है इधर जीरो होगा, इधर कार्बन का आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स माइनस दो बराबर जीरो, एक्स बराबर क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स बराबर दो। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे जिंक जो है दो से क्या हो जाए जीरो है, यानी कि दो से जीरो मैंने घटा है, ठीक है, दो से जीरो घटा है, यानी रिडक्शन यहाँ पे हुआ है, ठीक है, ये आपका रिडक्शन होगा। यहाँ पे कार्बन जो है आपको जीरो से क्या हुआ प्लस दो हुआ, यानी ऑक्सीडेशन हुआ यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें क्या है, जिस ये अभिक्रिया जो यहाँ पे दिया गया इसमें क्या है आपका कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों है, ठीक है, यानी कि ये क्या है रेडॉक्स अभिक्रिया होगा। ये जो है आपका रेडॉक्स अभिक्रिया है, मतलब ये है कि इसमें बताना कि रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है, लेकिन इसमें ये है फर्स्ट वाला है। ऐसे इसको चेक करेंगे मैग्नीज का, तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस चार, यहाँ पे प्लस चार ऑक्सीडेशन नंबर मैग्नीज का निकालेंगे तो यहाँ देखिए अगर आप हाइड्रोजन का निकालते हैं तो कितना हो जाएगा प्लस वन हो गया, ठीक है, यहाँ पर निकालेंगे तो ये माइनस दो होगा।
फिर यहाँ पे हाइड्रोजन निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस दो इधर होगा, फिर उधर जाएगा प्लस दो बाई दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन, ठीक, यहाँ पे ये हो जाएगा आपको जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका हाइड्रोजन का निकला है मैग्नीज का प्लस दो से यहाँ पे घटा है, यहाँ पे क्या हुआ आपका घटा है, ठीक है। तो रिडक्शन, ठीक है, हाइड्रोजन क्या है यहाँ पे, hydrogen plus one plus one, यहाँ पे क्लोरीन का निकालेंगे तो अगर आप क्लोरीन का निकालेंगे कितना हो जाएगा, माइनस वन से जीरो बढ़ा है, ठीक है। तो बढ़ा है तो यहाँ पे क्या हो, देखिए इसका हाइड्रोजन ना निकाल के यहाँ क्लोरीन निकालेंगे तो ये बढ़ेगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ प्लस वन हो जाएगा। इसका निकालेंगे क्लोरीन का तो इसका हाइड्रोजन का प्लस वन होता है। देखिए कभी हम क्लास में क्या करेंगे, आपके ऑक्सीडेशन रिडक्शन पर जो है यहाँ पे क्लास लेंगे, ये हो सकता है आपको समझ में ना आए कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन कैसे, जो ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकाला जाता है। जैसे आपको कोई भी यहाँ पे K two C R two O seven, ठीक है, कई बार बताएं कि किस तरह से इसमें से क्रोमियम का आपको बताना है ऑक्सीडेशन नंबर कैसे बताएंगे, ठीक है। तो इसका प्लस वन होता है, प्लस दो, इसका दो है तो ये दो एक्स और ये हो जाएगा ऑक्सीडेशन, एक ऑक्सीजन का माइनस दो तो सात है तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौदह बराबर ही हो जाएगा जीरो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बारह, ठीक है, माइनस का बारह तो two x, two x is equals to ये इधर जाएगा तो प्लस का बारह, एक्स बराबर कितना हो जाएगा प्लस का सिक्स, यानी क्रोमियम का कितना ऑक्सीडेशन नंबर आएगा प्लस का सिक्स। ऐसे बहुत सारे आपको जो है यहाँ पे देके पूछ देता है कि इस एलिमेंट का बताइए ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, तो इसको हम किसी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे समझ लीजिए ये भी आपका है, ये भी आप देखेंगे सोडियम यहाँ से बढ़ा हुआ है, ठीक है, तो ये भी आपका हो जाएगा। यहाँ पे आप इसको निकाल के देखेंगे ऑक्सीडेशन नंबर तो आपको पता चल जाएगा। ये देखिए ये आपका है A G N O three, A G N O three में क्या है, देखिए यहाँ पे करेंगे तो ए जी प्लस होगा, ठीक है, ए जी प्लस और एन ओ थ्री माइनस, ठीक है, एन ओ थ्री माइनस। यहाँ पे करेंगे तो सोडियम प्लस, ठीक है, और सी एल माइनस। ऐसे देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा ए जी प्लस, ठीक है, और सी एल माइनस, यहाँ पे N O N A plus और एन ओ थ्री माइनस, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे कि जो दो बार आयनों का क्या हुआ, विस्थापन हुआ है, ठीक है, दो बार आयनों का विस्थापन हुआ, यानी कि ये क्या हो जाएगा, द्विविस्थापन होता है, ठीक है, द्विविस्थापन का ये आपका जो है अभिक्रिया है। तो इसमें ये यही एक है कि आपको द्विविस्थापन जिसमें दो बार आयनों का विस्थापन हुआ है, तो ये आपका तीनों है, लेकिन यहाँ पे ये आपका जो फोर्थ नंबर है ये आपका क्या है, रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो यही आपको पूछ रहा था ये वाला, तो ऑप्शन नंबर चार जो है यहाँ पे देखिए ये फोर्थ नंबर जो है इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर ये बी हो जाएगा, ठीक है, बी हो जाएगा यहाँ पे कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा कि फोर्थ नंबर जो होगा ये आपका द्विविस्थापन का जो है अभिक्रिया है, ठीक है। इसके बारे में केमिस्ट्री हम जब थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे तो वहाँ पे इस तरह का चीज़ों को थोड़ा समझेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पूछा गया है कि कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में शामिल कोषों की कुल संख्या कितनी है, ठीक है, कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में शामिल कुल कोषों की संख्या, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कार्बन का जो आपको एटॉमिक नंबर होता है ये क्या होता है, वन एस टू, ठीक है, one S two, two S two, two P two, ठीक है, दो चार दो छः, ठीक है, ये हो जाएगा आपका दो और चार। देखेंगे यहाँ पे आपका क्या होता है, जो एस ब्लॉक होता है इसमें एक डब्बा होता है, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। और पी ब्लॉक में क्या होता है, तीन डब्बा होता है और छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। इसके बारे में आपको पता होगा, ये होता है। तो देखिए किसी भी तत्व में जितने जो आपका जो कक्षा होती है, ठीक है, उतना क्या होता है, कोषों की संख्या होती है, ठीक है, उतना को, आपको कोषों की संख्या होती है। तो आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, दो, ठीक, यहाँ पे दो, ठीक है। तो यही आपको कुल संख्या कितनी होगी, कोषों की कुल संख्या, ये क्या हो जाएगी आपकी, दो हो जाएगी, ठीक है। यही आपको पूछ रहा था। तो यहाँ पे क्या होगा, ये आपका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। हम पीछे बता दें जो केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री का क्लास जो है बेसिक्स अभी लिए नहीं है हम, ठीक है, जो हमारा जो कॉन्सेप्ट है, तो ये आपका पेपर करा देने के बाद से हम उसको जो है एक क्लास वहाँ पे कराएंगे केमिस्ट्री का, ताकि आपको ये सब चीज़ों को सोचना ना पड़े, ठीक है। तो ये है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि साइक्लोहेक्सेन में, ठीक है, कितना कार्बन कार्बन बॉन्ड और कितना कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, इस प्रकार जो कुल संयोजी सहसंयोजी बंध होगा इसके बारे में पूछ रहा है। तो पहले साइक्लोहेक्सेन का जो जो आपका जो स्ट्रक्चर होगा उसको देखेंगे। तो देखिए छः यहाँ पे हेक्सेन का मतलब छः होगा, छः कार्बन होगा। यहाँ पे देखिए इस तरह से ये आपका कार्बन हो जाएगा, ठीक है, ये आपका तीन, ठीक है। इसके बाद से यहाँ पे हो जाएगा ये कार्बन आपको, तो एक दो तीन चार पाँच और एक कार्बन आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसके बाद से आप क्या करेंगे, हाइड्रोजन जोड़ देंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, इससे दो हाइड्रोजन हो जाएगा, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ठीक है, दो यहाँ पे आपको जो बॉन्ड है दो बॉन्ड उधर बन जाएगा, तो कितना हो जाएगा चार, इसका जो फाइनल हो जाएगा। फिर दो इससे हो, बन जाएगा आपका, दो हाइड्रोजन इससे, फिर दो हाइड्रोजन इससे, फिर दो हाइड्रोजन इससे, ठीक है, इसी तरह से आपका दो दो हाइड्रोजन बन जाएगा। तो यही आपको कार्बन और हाइड्रोजन के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि कार्बन का जो है कितना है आपका, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही है। कार्बन कार्बन बॉन्ड अगर देखा जाए तो छः ही है, क्योंकि इस कार्बन से इस कार्बन से क्या है, ये कार्बन जुड़ा है, फिर इस कार्बन से ये कार्बन जुड़ा है, फिर कार्बन से कार्बन ये, फिर ये कार्बन, फिर ये कार्बन, ठीक है, इस तरह से जुड़ा है, तो छः ही जुड़ा है। तो कार्बन का कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। फिर अब हाइड्रोजन का देखेंगे, हाइड्रोजन कार्बन हाइड्रोजन देखेंगे, इस कार्बन हाइड्रोजन एक, फिर यहाँ पे दो, देन एक कार्बन, एक कार्बन से दो हाइड्रोजन, तो छह कार्बन से कितना, बारह हाइड्रोजन, तो यहाँ पे हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह, ठीक है, तो ये हो जाएगा। तो कुल पूछ रहा है कि कुल सहसंयोजी बंध, सहसंयोजी बंध कितना हो जाएगा, बारह छः अट्ठारह, तो सहसंयोजी बंध कितना हो जाएगा, जो यहाँ आपका जो बॉन्ड बनेगा ये कितना हो जाएगा, अट्ठारह, ठीक है। तो ये आपका बन के आएगा छः बारह अट्ठारह। देखेंगे किस ऑप्शन में है आपके, ऑप्शन नंबर डी में है, छः बारह अट्ठारह, ठीक है। तो यही चीज़ आपको यहाँ पे पूछा जा रहा था, ठीक है, कि यहाँ पे कुल सहसंयोजी बंध कितने होंगे। तो इस तरह से स्ट्रक्चर बना के साइक्लोहेक्सेन, अगर साइक्लोपेंटेन दे देंगे तो क्या क्या करेंगे, यहाँ पे एक ही आपका जो है यहाँ पे होगा और वहाँ पे इसी तरह से आप बत, अब, अब, यहाँ पे आप बता सकते हैं, ठीक है। तो ये था, तो ये था ऑप्शन नंबर डी इसका, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पूछा गया है कि एक गोली दर्पण में ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी इसकी फोकस दूरी के पदों के बराबर है, ठीक है। तो फोकस दूरी की, तो वक्रता त्रिज्या क्या होती है, वक्रता त्रिज्या, ठीक है, वक्रता त्रिज्या जो होती है त्रिज्या इसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं, ये कितना हो जाएगा टू इंटू फोकस दूरी, ठीक है, फोकस, फोकस दूरी होता है, ठीक है, और इसको एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, R is equal to two F हो जाएगा, ठीक है, टू एफ यानी कि ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जैसे कि यहाँ पे कोई दर्पण है, ठीक है, गोली दर्पण है, तो ये क्या होता है, ये आपका यहाँ पे जो है यहाँ पे वक्रता केंद्र, यहाँ पे ये आपको एक्सिस प्रिंसिपल एक्सिस होता है, ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे पोल होता है, ठीक है, ये आपको वक्रता केंद्र सी होगा और यहाँ पे एफ, ठीक है, और इसके बीच की जो दूरी होती है एफ होती है, और ये आपका क्या हो जाता है यहाँ पे आर हो जाता है, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पे होता है, आपको आर किसके बराबर होगा, टू इंटू एफ के बराबर, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा इस तरह से आर बराबर टू इंटू एफ के बराबर। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखेंगे, ये आपका फिगर दिया गया, ठीक है, फिगर दिया गया। अब बोला गया है कि निम्नलिखित चित्र में से तीन प्रतिरोध है, R one, R two, R three और आई और वी, ठीक है। यहाँ आप देखिए ये आई का ग्राफ होगा आपका, यहाँ पे देखेंगे कि ये आपका क्या हो जाएगा आई का ग्राफ, ये आपका वी का ग्राफ होगा, ठीक है। तो ओम के नियम में क्या होता है, V is equals to I into R होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आर जब निकालेंगे तो कितना हो जाएगा वी बाई आई, ठीक है, और यहाँ पे आई अगर निकालें तो वी बाई आर हो जाएगा, ठीक है। ये होता है आपका रिलेशन। तो यहाँ पे आपको प्रतिरोध के बारे में बताना है, प्रतिरोध इसमें से सबसे कम सबसे ज्यादा कौन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक चीज आप देखेंगे कि जो आपका है यहाँ पे कि ये आई है, ये वी है, ये आपको R three, R one, R two दिया गया है। तो यहाँ पे क्या है कि देखेंगे यहाँ इसका एंगल कितना है, इसका आर वन का मान लीजिए, इसका जो आप आर टू का ये एंगल क्या है थीटा वन होगा, ये कितना हो जाएगा आपको यहाँ से जब इसका जब इन दोनों का इन, इन दोनों का निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये थीटा टू हो जाएगा, और इस इन तीनों को निकालेंगे मतलब यहाँ पे R two, R one, R three ये कितना हो जाएगा, ये थीटा थ्री हो जाएगा, ये आपका थीटा वन है, ठीक है। तो इस तरह से एंगल है। तो यहाँ पे एक चीज देखना है कि जिस भी यहाँ पे जो टेन थीटा का जो वैल्यू जब यहाँ पे देखेंगे कि जिसका टेन थीटा, ठीक है, टेन थीटा जिसका क्या होगा ज्यादा होगा, जिसका टेन मतलब थीटा का वैल्यू जिसका ज्यादा होगा उसका प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। यहाँ पे थीटा अगर ज्यादा होगा, एंगल ज्यादा होगा तो प्रतिरोध आर की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, ठीक है। ये आपको यहाँ पे देखना है, इस हिसाब से आपको बताना है कि इसमें से कि कौन ज्यादा, जो रेजिस्टेंस है कौन ज्यादा है कौन कम है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सबसे ज्यादा जो एंगल किसका है, सबसे ज्यादा एंगल क्या है, आर थ्री का है। देखेंगे यहाँ से यहाँ तक इसका एंगल पूरा बन रहा है तो आर थ्री का हो जाएगा, ठीक है। तो जब यहाँ पे प्रतिरोध सबसे कम, सबसे कम देखेंगे तो आर थ्री का सबसे कम होगा, ठीक है। इसके बाद देखेंगे इससे कम थोड़ा सा आर वन का है, तो यानी कि इसके बाद से क्या हो जाएगा, ये आर वन हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर वन का हो जाएगा। इसके बाद से क्या हो जाएगा, अब देखिए सबसे कम कितना है, इसका है आर, आर टू का, ठीक है। तो इसका प्रतिरोध क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा are to का, तो सबसे ज्यादा जो प्रतिरोध होगा are to का हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका रिलेशन यहाँ पे निकल के आएगा, ठीक है। यही चीज आपको यहाँ पे पूछा जा रहा था, ठीक है। तो देखिए R three, R one, R two, तो आर थ्री देखिए यहाँ पे है आपका R three, R one, R two, ये आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आंसर निकल के आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको एंगल देख के बताना है। यहाँ पे जो, जो ओम का नियम होता है V equals to I into R, इसी से यहाँ पे आप इसको देकर बताएंगे। यहाँ पे आई और वी में यहाँ पे रिलेशन है, ठीक है। तो ये आपका आंसर था। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है आपका, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछा गया है कि दिए गए परिपथ में चार ओम प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच में विभव पता यहाँ पे करना है, ठीक है, चार ओम, ठीक है। तो चार ओम यहाँ पे दिया गया है, तो देखिए यहाँ पे क्या है आपको चार ओम और छह ओम के दो जो यहाँ पे सीरीज में बताया गया है, तो जो यहाँ पे आर इक्विवेलेंट आएगा कितना जाएगा, चार प्लस दस, चार प्लस छः कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस ओम, ठीक है, ये हो जाएगा दस ओम। अब देखिए यहाँ पे जो ये आपका दिया गया, ये पाँच वोल्ट जो दिया गया है, ये आपका क्या विद्युत वाहक बल यहाँ पे है, ठीक है, विद्युत वाहक बल, ठीक है, ये उसको विद्युत वाहक बल इसको क्या बोलते हैं, ईएमएफ बोलते हैं, ठीक है, ईएमएफ, ठीक है। ये इसका कितना वैल्यू है, पाँच वोल्ट दिया गया है। तो आपको बताना है कि चार ओम प्रतिरोध के टर्मिनल के बीच में आपको विभव पता यहाँ पे करना है, ठीक है। तो ये क्या होता है कि दिया गया जो प्रतिरोध होता है ये, ठीक है, ये प्रतिरोध मतलब यहाँ पे हो जाएगा कि दिया गया प्रतिरोध, यहाँ पे दिया गया प्रतिरोध, दिया गया प्रतिरोध प्रतिरोध इंटू जो ईएमएफ है, ठीक है, ईएमएफ बाई कुल प्रतिरोध, यहाँ पे कुल जो है यहाँ पे प्रतिरोध होगा ये दस, ठीक है, तो कुल प्रतिरोध यहाँ हो जाएगा, कुल प्रतिरोध, ठीक है, ये आपका हो जाएगा कुल प्रतिरोध, मतलब दिया गया प्रतिरोध इंटू ईएमएफ बाई कुल प्रतिरोध। तो दिया गया प्रतिरोध कितना दिया गया, चार ओम, तो यहाँ हो जाएगा चार ओम इंटू ईएमएफ कितना दिया गया, ये <clears throat> आपको ईएमएफ कितना दिया गया यहाँ पर पाँच वोल्ट, ये पाँच दिया गया, ये आपका दस दिया गया, तो ये हो जाएगा पाँच, तो कितना हो जाएगा फोर बाई फाइव यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो जब इसका करेंगे तो आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा दो वोल्ट, यहाँ पर दो वोल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो यही आपको पूछ रहा था, ये आपका फिगर दिया गया है, ये आपको इस तरह क्वेश्चन देखिए पिछले भी हम क्लासेस में कर चुके थे, तो यहाँ पे उसी से रिलेटेड है कि ये चार ओम है, ये छः ओम है, इसका आर इक्विवेलेंट निकालें क्योंकि ये सीरीज में है, ठीक है, तो सीरीज में है तो ये कितना आ जाएगा आपका दस आ जाएगा, और ईएमएफ यहाँ पे आपको जो है पाँच वोल्ट दिया गया है। तो यहाँ पे बोला कि दिए गए परिपथ में चार ओम प्रतिरोध के टर्मिनल के बीच में करना है, चार ओम प्रतिरोध के टर्मिनल के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपको दिया गया प्रतिरोध ईएमएफ बाई कुल प्रतिरोध करेंगे तो फोर इंटू फाइव बाई यहाँ पर टेन, तो ये हो जाएगा दो है, दो से एंड कैंसिल करेंगे कितना हो जाएगा दो, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो वोल्ट, ठीक है। तो ये हमारा आज क्वेश्चन था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछा गया है कि निम्नलिखित जो चित्र में आपतित किरण और निर्गत किरण को क्रमशः किसके द्वारा यहाँ पे दर्शाया गया है, ठीक है। तो लाइट में बताए थे कि आपको इसके बारे में बताए थे, ठीक है। तो आपतित किरण ये होगा, ये आपका प्रिज्म है, ठीक है। तो आपतित किरण क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, और निर्गत किरण क्या हो जाएगा, सी डी हो जाएगा, यानी कि ए बी और सी डी, ठीक है, ए बी सी डी, ये आपतित होगा, ये निर्गत होगा, ठीक है। तो इसका जो आपको ऑप्शन होगा ये हो जाएगा। देखिए थोड़ा सा पीडीएफ में दिक्कत हो गया है यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा, ए बी और सी डी, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा ए बी और सी डी, आपतित और निर्गत। इसके बाद देखिए क्वेश्चन यहाँ पे है आपका कि निम्न में से किस तत्व के आणविक रूप से परमाणु की संख्या अधिकतम यहाँ पे होती है, ठीक है। तो आणविक रूप से यहाँ पे परमाणु की संख्या अधिकतम होती है किसकी होती है, यहाँ पे नियान है, सल्फर है, यहाँ पे फास्फोरस है, पी है, यहाँ पे आर्गन है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा सल्फर का, ठीक है। सल्फर का एटॉमिक नंबर कितना होता है सोलह और एटॉमिक मास कितना होता है बत्तीस, ठीक है, ये होता है।
तो इसके बारे में आप यहाँ पे थोड़ा देख लेंगे बत्तीस, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आप देखेंगे पीडीएफ के में थोड़ा दिक्कत आ गया है, ये इधर उधर हो गया है, ठीक है। तो इसका जो भी पाँच छः क्वेश्चन रह गया है इसको पीडीएफ सुधार कर, ठीक है, नहीं तो जो हमारा जो नेक्स्ट सेट होगा उसमें इस क्वेश्चन जो को हम मर्ज करके आपको हम डिस्कस करा देंगे, ठीक है। तो बस आज के लिए बस इतना ही हम क्वेश्चन डिस्कस करा पा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में जो हम होगा इसका जो है क्वेश्चन जो रह गया उसको देखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक थैंक यू सो मच।